याद आता है कुछ आपका पहला परफॉर्मेंस कहा था, कैसा था, कितना बड़ा मंच था, कैसे वो संयोग क्या था कि आप स्टेज पर पहुंचे और वहां से शुरू हुआ आपका यह सफर जो अब यहां तक पहुंच चुका है, जहां लोग अब सितार और आप एक दूसरे के परियाय बन चुके हैं, पहला जो जिन्दिगी में, आपको बता हूँ, कलकत्य में बहुत मशूर एक कॉंफरेंस होता तो उस जमाने में, 47-48 की बात करो, तांसिन संगित सम्मेलंग, उन्हें पहले बजाया मेंने, क्यों बजाया, उहां पर मेजरी कंपिटिशन फरस्ट जायता मैं, तो मेरा पहला पब्लिक परफॉमस जो, और उसके बाद हम रेडियू में आडिशन दे के पास हो गया है, और बजाने लगे हम, रेडियू में हम देखिए हैं, चौसर सालों के बजा रहे हैं, ऐसे बहुत कम काला कार मिलेंगे अपको, हमर तो जिन्दी के कहानी हैं, हम बोल, अपने बने में ज्यादा बोलना, इसले ही नहीं चाहते हैं, बोल सकते हैं, देखिए, चाली सल उनिवस्टी पढ़ाया, साथ किताबे लिखी हैं, पचास बार विदेश गए हैं, और राग हमने आर्ट बनाया, और क्या क्या बताओं अबको, तो इसमें हमारे इनिवस्टी पढ़ाने के में देखिए, हमारे अंडर में 40 PhD स्कॉलर है, PhD स्कॉलर मिला है, अब सोचिए, एक जिन्दिगी है, कितना काम है, हमने 40 सल उनिवस्टी में लगाया, हमने डिपर्मेंट को बनाया हमने, तो इसले से, अब देखिए, कि हमारे जो बारे में कहा जा बहुत पसंद करते हैं मरे सितार, एक चीज जो मैंने मेरी सबक से उपर मा आगे दूँगा, हमने बाजाने के स्टाइल है, हमने कायम के लोग सुनकर बता देंगे, यह मैं बजा रहा हूं, यह बहुत बढ़ी बाते हैं जिन्दिगी में, मनलब हम सितार बजाते हैं, आप क बजा रहा हूं, अभी हाली में एक हमरा प्रगम होता है, हैबिटेट में, हमारे शाय नानी जी गुजर गया, उनकी याद में मैंने बजाय था, यह मुझे फोन करके कहा, हम सूर के गंगा में नहा किया है, आपके सितार को उन्होंने इतना में दर्जा दी, एक अच्छे कल मतलब हमारे कहने कए मतलब हमें हमेशा हमारे गुरू जी के दोहा है, सुर है इश्वर, ले है जन, तन ही पत है, ड्रूप है ध्यान, ठीशर प्राप्ति करना हो, सुर के साधना करो, और चाश्चा सुर भगवान होता है, आप कहीं पे देखेंगे, सच्चे सुर कहीं बाजाते हुए करीब सत्तर साल तो ही गया। मगर मैं आभी लगता है मुझे आभी तक मुझे सीखना है। काश मेरे गुरु जिन्दा होते मैं और सीख पाता है। क्योंकि मैं कहता हूँ यह जो समुंदर है। जगता पर समुंदर के किनारे में होते हैं, तक बहुत उसल्कुद होता है पानी का। अब तन लहरे होते हैं। अब जितने गहरे में जाएंगे शांथ। तो संगीत में जब तक आप किनारे में रहेंगे तो आप उसल्कुद करेंगे। जब को गहरे में चले जाएंगे शांथ। तो यह एक उपलब्धी है हमारे जिन्दिगी में मैं समझता हूँ मैं जब सिता लेकर बैठता हूँ हम कहते है इश्वर मुझे उशक्ति दो तक हम कहीं फिसल ना जाए अभी भी हम सोचते हैं और यह बात इतनी सच्ची है कोई बिनाय नहीं दिखावाने है हमें साथ किताबे लिखी है क्या क्या बता है अपने बारे में हमारे दो तिन जो स्टूडियो और रेडियो के तो टॉप क्लास के है तो बहुत बड़ा मना जाता थे हमें अब रेडियो में हलाकर चिठी नहीं आए एक इस सभी उपर एक लास बना नैशनल आर हमें इतना खुशी है कि हमें माननेता मिली है पर्दमभुषिन मिला यह वो जड़ आकड़े में अवर दीले हो जितने अवर अमरिका में अवर मिला पर्दी जी आपने कई नई रागों की रशना की समझाए हमें कि कितना मुश्किल होता है कैसे कैसे रची जाते यह आखिर अवर जाते राग बनाएंगे नहीं एक मिसल देता हूं कुछ रागों के पीछ कहानी एक है जैसे हम पहली राग हमने जो बनाय था भिश्यष्वरी मेरे पिता जी भिश्वश्य चावजरी नाम था उनके नाम से मैंने बनाय था मरे वेक मेल था मेल मतलब राग होता ना जै तो हमारे एक करनाटिक मेल में एक राग है चारुकेशी अचा नौर्थ में हमने देखा किसी के पस कोई ऐसा संद नहीं है ऐसे डिमार करश्य नहीं चारुकेशी होगा कोई दया से करता को दया से करता को दया से करता आपको चारुकेशी में चार राग सुना दूँ चार ल तो शकल लेकी होने चाईए तो उसमें शकल की राग उने कि होता है हुआ है इक स्वार लगा है आमें याद है, उनने 177 की बात है, अवसाद आमिर खाँचाब हमारे घर आएदे, हमने को सुनाय था, तुनने बहुत तारीफ करें, तुनने सोचा अच्छा किया, हम लोग सोचते हैं, तुम लोग हम को सुनते हो, सोचते हो, इस तरह से गाना बजन आगे चलता है, इस तरह स जम जाता है, वो गंदी की फॉसिल हो जाते है, इसलिए मुजिक में चलते रहना चाहिए, तुनना जो बनाया जो अपकी सवाल की मात करो, एक पिछे कालन है, यह राग मेरे मन में आया, जब मेरी वाइफ माझश्री चोधरी की डेथ होगी, तुनने मन में का बजाते बजत एक राग, एक सुवर आया, सुवर करते-करते, मुने लगे यह अच्छा जमेगा, बन गया, उनको ने जो प्रभाती मंजरी नाम दिया, उनका नम मंजू था, तो मिसेस मुजदातकर थी, जब जिन्दा थी, प्रलेस को आप मंजरी कहिए, तो प्रभाती मंजरी, तो यह बनी-बना ही कुछी होता यह, तो बहुत आप सरह करे को बनी-बना कुछी होता बागवान की देन है हम ने कुछी नी कर Administration, हमने मन में कुछी आया, मुन में हूं सब्रेन फुक्रते तो खरम का सान की आप मैं जो लोग आईसे करते ना, यह आप अच्छा बज़र्यत भजर quand सब उनीक देन है हम कुछ नहीं है हम लोग आपको सुन रहे थे पंडी जी अभी कुछ महीनों पहले उस्ताद आशिक हली खान साब की याद में जो एक कालिक्रम था कामानी में उसमें और जब आपने दुरुद गर उसमें अपना टेंपो बढ़ाना शुरू किया सतार पर तो मुझे ऐसा लगा या हम लोग को ऐसा लगा कहा जाए जो और भी लोग वहां ओडेंस में थे कि तबले वाले आप से पीछे छूट रहे थे तो इस उमर में भी यह जो आपके अंदर जोश है जो पैशन है यह कहां से आता है कौन सी चीज है जो अभी भी पंडिक देबू च अब एक कलाकर गुजर गया उनको देखने कहा है एक कोई बीमार था अभी आज हमरा उस्ताद के लिए बिश्वारतिक स्कूल है वह पर एक ट्रॉफी दिया में उसको प्राइज भी दिया इतने काम करते हैं अभी भी आप लोग जाएंगे हम काम अब लग जाएंगे तो हम हमारा यह जो मैं समझता हूं कि सच्चा संगीत करिये आप कोई हमको बताएगा हमारा इस नहीं पताएगा अभी भी जहां कहते तो कहते नहीं हो नहीं सकता है अवे एक साल के बाद कितने साल हो जाएंगे अशी साल हो जाएंगे आप मुझे देखके पताएगे और जितने वह जो पतनी जी मंजुशी के ब्योग में देथ के बाद ही हुआ पिले में सब बाल का ले थे मुजीक आपको इट इंस्पार्स रूग इंप्स रूग इफ दो नियू लीज अव लाइफ वो लाइफ चो मिलता है आपको मुजी से अर इस तरह से हम अभी भी पतने बजाने गए थे ूह लोग ने कहा आप तो हमने साथ प्रतिक में चोई ली मेंज भी यह बजा दे कभी तूम पे बशयारते रूद में चोजिए भू ना इस ज्यादा भागता है वै सेमनी हम मैं ने मुद्स कर राता था चौबिस घंटे में 24 CD रिकॉर्ड करने का अब क्या है वो कहानी कैसे बना वो रिकॉर्ड जरा बताएं उसके बारे में वो जब अमरीका गए तो अपर मारशी महें जोगी का मैंने बहुत कुछ काम किया तो उन्होंने कहा इस संगीत को अगर 24 घंटा बातपर्ण में चलते र बनाया और मारशी जी का अपर क्या होता था वो सीरी में जला देते थे एक के बाद एक के बाद चलते रहे तो आपको घर में अगर 24 घंटा राग चलते रहे जूर से नहीं धीरे से बेक्राउन जोसको डिस्टरब ना करे में में जिक है भी नहीं भी ऐसा अब देखेंगे अपको काम करने में लगन बढ़ जाएगा पराये में लगन बढ़ जाएगा ब्रेन शार्फ हो जाता है अप जैसे मिल जंगे सुनते आपको fresh लगता न वह घर में बैटखकर 24 घंटाब सुनीए आपको fresh लगएगा प्रतीक सितार बजाते हैं आपकी परमपरा को आगे ले रहे हैं कितना कितना सुखून देता है ये कितनी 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 साटिस्फाइंग है यह बात की आपकी परंपर आपके बेटे के द्वारा या उनके जर्चे आगे बढ़ रही है विच तो बहुत अच्छा लगता है ना प्रतीक जाद जितने मरें शांग्रत है यह जो दोग है क के लिए अब अब लडगी की पांद चाली वसब सिखती है जरदी बजाते हैं इस बढ़ारे और सतरह पड़े में आप देखी के बाद गार गौर कीजिएगा सतना पड़े में सितार हिंदुतर में कोई नहीं बजाता है आप कहेंगे हम वो सत्रह में हैं उनिस करते हम ने मस्रिट सेन वस ओरीजिनेटर अब मस्रिट खनी बाज और वो सत्रा पड़ने बजाते है हम क्यों हमरे वस्ता सत्रा पड़ने बजाते हैं अगर मैं उनको शागरत हूं और उनको गुरु मानता है तो हमें फॉलो करना चाहिए इसलिए प्रतीक बेटा है ऐसा नहीं कुछ तो कैसे हमसे बातचीत की हम के बहुत बहुत आभारी है कि आपने वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें इसके अलावा रागगेरी को सब्स्ट्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे